गुरु नानक देव जी के जीवन से जुड़ी एक प्रमुख साखी है सरोवर का निर्माण। एक बार गुरु नानक देव जी अपने शिष्यों के साथ सफर पर थे। रास्ते में एक ऐसे गांव में पहुंचे जहां लोग पानी की कमी से परेशान थे और पीने योग्य पानी मिलना मुश्किल था। गांव के लोग बीमार और दुर्बल हो गए थे क्योंकि उनके पास स्वच्छ पानी नहीं था। गुरु नानक देव जी ने लोगों की तकलीफ को देखा और उनसे कहा कि अगर वे एक सरोवर बनाएं, तो सभी को स्वच्छ पानी मिल सकेगा। गांव के लोग गरीब थे और उनके पास ज्यादा साधन नहीं थे, परंतु गुरु जी के विचारों से प्रभावित होकर वे उनके साथ मिलकर काम करने लगे। गुरु नानक देव जी ने खुद भी सरोवर के निर्माण में भाग लिया और लोगों के साथ मेहनत की। उनका उद्देश्य था कि वे अपने कर्मों के द्वारा सेवा और सहयोग का संदेश दें। अंत में गांव में एक सुंदर और बड़ा सरोवर बन गया, जिसमें से सभी लोगों को स्वच्छ पानी मिलने लगा। इस साखी के माध्यम से गुरु नानक देव जी ने ये संदेश दिया कि सेवा और समाज का भला करना ही सच्चा धर्म है।